असलाम अलेकुम खुश्यामेदीन है वेलकम टेनीमेलिया.pk मैं हूँ आपका बैडर्ट फुरकान ये आज हमारे साथ 14 साम मौझूद है हमने इसे रेस्क्यू किया था इसके बैसिकली नर्व का इश्यू था इसकी जो पीछली वाली टांगे थी वो चल नहीं रही थी ये घ असरुकात आपको भी कैसिस देखने को मिलते हैं ये बहुत ऐचाए तो मैं इसे छोड़ देता हु तो बहुत सब्लडर्य के इस तरह कि देखने को रखना है उसको जादा मूव नहीं करवाने देना डिपेंड करता है कि अगर इस तरह को कोई मसला आ जाता है तो यह हड़ी तूड़ जाती है तो जो पैट है वो बिलकुल भी पाउं नीचे नहीं रखेगा और जब भी वो पाउं नीचे रखने ही कोशिश करेगा तो फोरण ही उसकी जो टांग में दर्द होने की वेरे से पाउं को उपर उठा लेता है अगर बहुत जादा दिन गुजर जाएंगा कर टांग बिलकुली तूट चुकी है तो वहां पर स्वेलिंग और अला के शुकर है यह 90% तक रिकवर हो चुका है और अब यह चोधरी साब जो हैं यह अगर कोई लेना चाहता है तो आम उससे राप्ता कर सकते हैं इस तरह की कंडिशन में आप जो कुछ इंजेक्शन्स हैं अगर आपके पास डॉक्टर के पास रिसाई नहीं है मैथी को जोफ़ाल आप लगा सकते हैं कुछ नेरोटॉनिक में आप मिल्टि वैतमेंस सकते हैं हां सोझ पे वियुसेट फॉल dernière समय कटे नेरो युरै कौलीन के नाम से कुछ इंजेक्शन्स आते हैं वो सकते हैं लेकिंट करता सिक्वालत है मिल्कूल कर सकते हैं लेकिन करता है पर डाइगनोसिस के बाद आपके पैट को ट्रीटमेंट बताया जाए वही आप करें ताके आपका पैट रिकवर हो सके यह हमारे क्लिनिक पे तरामडी ब्रांश में मौझूद है आप आके विजट करके इसे लेके जा सकते हैं मैं अमीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई हो झाल